Hello everyone, my name is Nikhil and welcome to the channel. आज का वीडियो EPFO SSA यानी social security assistant और स्टेनोग्राफर के रिक्रूटमेंट के रिगार्डिंग है। एक वीडियो मैं पहले भी बनाया था कि इसकी नोटिफिकेशन निकलने वाली है, बहुत सारी डिटेल्स दी थी और बहुत सारे चेंजेस हैं आज के इस नौकरी के अंदर। इस नौकरी में दो एग्जामिनेशन हुआ करते थे, अब एक एग्जामिनेशन है और सिलेबस पिछले बार से भी कम है। बहुत कुछ अच्छी अच्छी चीज़ें इस एग्जामिनेशन के अंदर। आज के इस वीडियो में हम डिटेल डिस्कशन करने वाले हैं इसी जॉब के ऊपर, स्पेशली जॉब प्रोफाइल से लेकर के हर एक चीज़ के बारे में बात करने वाले हैं इस वीडियो में। ठीक है, तो आ जाते हैं वीडियो के स्लाइड्स के ऊपर और चीज़ें देखना शुरू करते हैं। एसएससी स्टेनोग्राफर, सबसे पहले बता दूं कि दोनों ही पोस्ट के लिए आप चाहो तो अप्लाई कर सकते हो, ज़रूरी नहीं है आपको किसी एक पोस्ट के लिए करना है। ठीक है, इन सारे पॉइंट्स पे हम डिस्कशन करेंगे। प्रीवियस ईयर पेपर्स का आपको बता देता हूं कि टेलीग्राम पे आप फॉलो कर लो, टेलीग्राम पे इसके प्रीवियस ईयर पेपर्स में डाल दूंगा। टेलीग्राम पे आप फॉलो कर लो, वहां पे डेली करंट अफेयर्स, क्विज वगैरह सब कुछ हो रहा है। दूसरी बात, एग्जामिनेशन पैटर्न बिल्कुल चेंज हो चुका है। इस एग्जामिनेशन का बिल्कुल ही अलग पैटर्न हो चुका है और अब ये पैटर्न के हिसाब से आपको मॉक टेस्ट ढूंढना है। और आपको अगर मॉक टेस्ट चाहिए इस एग्जामिनेशन के लिए, जो कि चाहिए ही ऑब्वियसली, तो आप Oliveboard का यूज़ कर सकते हो। बिल्कुल अभी भाई लेटेस्ट में इन लोगों ने लॉन्च कर दिया है न्यू पैटर्न के हिसाब से। और सबसे अच्छी बात है कि फ्री टेस्ट है। इसका फ्री टेस्ट मैं दे करके देखा, बिल्कुल नए पैटर्न के हिसाब से है। मैं और भी जगह का यूज़ करके देखा, वहाँ पे मुझे मिला नहीं ठीक से नया पैटर्न, पुराने ही पैटर्न को उठा करके नंबर ऑफ क्वेश्चंस वगैरह बस चेंज कर दिया है। लेकिन इन्होंने नए पैटर्न के हिसाब से काम किया हुआ है। मैं देखा इनका सारा अच्छे से दे करके, तो बहुत बेहतरीन में से एक है। सबसे अच्छी बात है कि लेटेस्ट पैटर्न के हिसाब से डिटेल सोल्यूशन है इसके अंदर, परफॉर्मेंस एनालिसिस मिलेगा आपको और उसके बाद ऑल इंडिया स्टैंडिंग भी मिलेगी। इस टेस्ट को जो बच्चे देंगे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कितना आपका स्कोर आ रहा है। पिछली वीडियो में एक बच्चा बहुत अच्छा स्कोर कर रहा था, 190 से उसका 200 मार्क्स हुआ था, मैं देखा था कमेंट। ऐसे करते रहोगे तो आपका काम चलेगा। तो बिल्कुल यहाँ पे आप फ्री मॉक टेस्ट दो और अपना लेवल जानो एग्जामिनेशन से पहले कि मेरा क्या लेवल है, एग्जामिनेशन का क्या लेवल है। और ये एक ऐसा एग्जामिनेशन है जिसके अंदर आप मॉक टेस्ट दो करके आपको बहुत कुछ समझ में आएगा, क्योंकि पेपर बहुत ईजी आता है। इसके अलावा आप इनका ऐप डाउनलोड कर लेना, इसमें फ्री किताबें भी मिलती हैं, 400 के आसपास किताबें फ्री हैं और फ्री मॉक टेस्ट तो आप दे ही दो। ठीक है, चलो हम चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड के ऊपर। देखिए यहाँ पर ना दो अलग अलग तरीके की नौकरियां हैं। हमारा स्टीनो और एसएसए दोनों को अलग नौकरी के हिसाब से ट्रीट कर रहे हैं यहाँ पे, तो दोनों का नोटिफिकेशन अलग है। बहुत सारी चीज़ें एक हैं और बहुत सारी चीज़ें अलग भी हैं। तो इस नोटिफिकेशन के अंदर दोनों को हम एक साथ लेके चलेंगे। जो चीज़ें कॉमन है बताता चलूँगा, जहां बदलाव है वहां बताता चलूँगा, ताकि हमारा टाइम वेस्ट ना हो। तो यहाँ पर डेट्स और एप्लीकेशन फीस दोनों ही पोस्ट के लिए कॉमन है। तो 27 मार्च से लेकर के 26 अप्रैल तक आप इन दोनों ही पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो अलग अलग से। फीस की बात करें तो सात सौ रुपये एप्लीकेशन फीस है किसकी, मेल कैंडिडेट के लिए सिर्फ, वो भी जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस। और एससी एसटी फिजिकली हैंडीकैप्ड किसी भी हो, मेल फीमेल फ्री है। फीमेल किसी भी कैटेगरी की हो फ्री है, एक्स सर्विसमैन के लिए भी फ्री है। फीमेल जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस हो तब भी फ्री है। तो सिर्फ लड़कों के लिए यहाँ पर फीस है, कितना है हमारा, सात सौ रुपये।
अगर आपसे कुछ गलती हो जाती है फॉर्म भरते वक्त तो आप इस फॉर्म को करेक्ट कर सकते हो। 27 अप्रैल से 28 अप्रैल दो दिन का समय आपको मिलेगा, जो भी गलतियां होंगी आपको पता चल जाएंगी। एग्जामिनेशन डेट का कुछ भी नहीं पता है, पर आप लेके चलिए कि लगभग आपका ढाई महीने के आसपास आपको मिलेगा, दो से ढाई महीना, लगभग साठ सत्तर दिन बाद आपका इसका पेपर हो जाएगा, ठीक है। बाकी डेट के बारे में जैसी इन्फॉर्मेशन आएगी मैं आपको बताऊंगा। फीस यहीं पे बताया गया सात सौ रुपये एप्लीकेशन फीस है, वही है यहाँ पर भी। पोस्ट के बारे में देख लेते हैं। पोस्ट यहाँ पर देखिए 2859 टोटल पोस्ट है यहाँ पे, 2674 आप देख सकते हो social security असिस्टेंट का है, 185 हमारा स्टेनोग्राफर का है। पहले भी आपको बताया था ये वैकेंसी हमारी रीजन वाइज है, ये वैकेंसी किसी भी रीजन वाइज नहीं है, ये कॉमन निकलती है, ठीक है। दोनों पोस्ट से अप्लाई आप कर सकते हो, फीस अलग अलग देनी पड़ेगी। तो ये सात सौ रुपये नहीं चौदह सौ रुपये लगेंगे अगर आप दोनों ही फॉर्म के लिए अप्लाई करोगे तो। फीमेल हो तो जीरो रुपीज़ है दोनों ही फॉर्म के लिए। अब हम देख लेते हैं पोस्ट की डिटेल्स। मैं स्क्रीन से हट जाता हूं और आप अच्छे से देख पाओ यहाँ पे पोस्ट की डिटेल्स। देखो यहाँ पे, यहाँ लिखा है कैटेगरी, ये आपकी कैटेगरी है सारी नॉर्मल बच्चों के लिए, यानी नॉर्मल जो एस सी एस टी है उनके लिए। ये हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन है हमारे फिजिकली हैंडीकैप्ड बच्चों के लिए, समझ में आया आपको? यानी फिजिकली हैंडीकैप्ड की सीट कोई नहीं भर सकता, सिर्फ और सिर्फ फिजिकली हैंडीकैप्ड बच्चे ही भरेंगे, ठीक है, और कोई दूसरा नहीं भर सकता इसको, भले सीट खाली रह जाए। यहां पर अगर खाली रहती है ना तो बाकी बच्चे भर देते हैं, ठीक है। आंध्र प्रदेश रीजन है, याद रखिए आप रीजन से आपको अप्लाई करना है, स्टेट से नहीं। सपोज आप गुजरात रीजन से अप्लाई करते हो तो ऑटोमेटिकली इतने स्टेट से आप अप्लाई कर दिए, ठीक है। यहाँ पे लैंग्वेज का कोई नहीं है, डोमिसाइल का कुछ नहीं है, आप कहीं से भी अप्लाई कर सकते हो। तो एग्जाम्पल देख लेते हैं, जैसे आंध्र प्रदेश से आप अप्लाई करते हो तो यहाँ पर आपको टोटल 39 सीट देखने की मिलेगी। लेकिन अगर आप शेड्यूल ट्राइब हो तो मत करना, क्योंकि जीरो पोस्ट है यहाँ पर। तो ये देख करके आपको अप्लाई करना है कि आपकी कैटेगरी की सीट्स वहाँ पे जीरो ना हो, समझ में आया आपको? और ये एक्स सर्विसमैन की सीट्स भी बहुत ज़्यादा है, आप देख सकते हो एक्स सर्विसमैन के लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है ये, ठीक है। सबसे ज़्यादा अगर बात की जाए तो सबसे ज़्यादा आपके महाराष्ट्र के अंदर सीट्स है, कहाँ गया, हाँ ये रहा, 422 आपका पोस्ट है महाराष्ट्र रीजन के अंदर। तो कट ऑफ ऑब्वियसली महाराष्ट्र का थोड़ा सा कम जाने के चांसेस हैं। वैसे जो गोवा है ना, गोवा का सबसे कम कट ऑफ जाता है, पंद्रह पोस्ट है ना, फिर भी इसका कट ऑफ बहुत ज़्यादा कम जाता है और इस बार भी शायद जाएगा। इसके अलावा आपका नेक्स्ट में देखते हैं यहाँ पर, हाँ 416 आपके तमिलनाडु रीजन से भी पोस्ट है, तो ये भी दो पोस्ट काफ़ी ज़्यादा है। तो 2674 यहाँ पर हमारी पोस्ट है बिना फिजिकली हैंडीकैप्ड बच्चों के रिजर्वेशन के लिए, और 478 यहाँ पे अलग से है रिजर्व हमारी सीट्स, ठीक है। और स्टेनोग्राफर के लिए मैं आपको बताया हूँ पहले ही कि स्टेनोग्राफर के लिए भाई कोई स्टेट वाइज नहीं है, एक बार अप्लाई करोगे पूरे कंट्री में पोस्टिंग है, कहीं पे भी भेज देंगे। 185 टोटल सीट्स है। अब हम आ जाते हैं भाई एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के अंदर। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देखना स्टार्ट करते हैं। दोनों एग्जामिनेशन का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में एजुकेशन में अंतर है, एज में नहीं है, तो एज हम देख लेते हैं। एज की बात करें तो 18 से 27 साल तक के बच्चे अप्लाई कर सकते हैं दोनों ही पोस्ट के लिए। और जो रिलैक्सेशन मिलता है यहाँ पर मिल रहा है आपको एक्स सर्विसमैन तीन साल पाँच साल जो S C S T O B C मिलता है वो, और फिजिकली हैंडीकैप्ड को जो मिलता है सब मिल रहा है यहाँ पर, ठीक है। अब हम आ जाते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन के ऊपर। दोनों का ही एजुकेशन क्वालिफिकेशन अलग है। एसएससी social security assistant को कोई भी ग्रेजुएट अप्लाई कर सकता है और स्टीनो को कोई भी ट्वेल्थ पास अप्लाई कर सकता है।
एक बात आप इसके अंदर समझ लो पहले ही कि social security assistant level five की नौकरी है, थोड़ी सी सुपीरियर नौकरी है हमारी स्टेनो के कंपैरिजन में। social security assistant को कोई ग्रेजुएट अप्लाई कर सकता है, आपने बीए, बीटेक, बीकॉम, बीएससी कुछ भी किया हो कोई फर्क नहीं पड़ता। फाइनल ईयर के बच्चे नहीं कर सकते, ट्वेल्थ अपीयरिंग नहीं कर सकते स्टेनो के लिए। दोनों ही पोस्ट के अंदर फाइनल ईयर के बच्चे नहीं अप्लाई कर सकते। दोनों ही पोस्ट के अंदर क्या परसेंटेज आए थे आपके ट्वेल्थ में या फिर ग्रेजुएशन में, कोई फर्क नहीं पड़ता। थर्टी थ्री आए थे, नाइन्टी थ्री आए थे, आप अप्लाई कर सकते हो। इसके अलावा कोई भी एक्स्ट्रा क्राइटेरिया यहाँ पर नहीं है। आप कितने भी बार फेल होकर के पास हुए थे तो भी अप्लाई कर सकते हो। करस्पॉन्डेंस से आपने किया था ट्वेल्थ या ग्रेजुएशन तो भी अप्लाई कर सकते हो। कोई भी आप यहाँ पे डाउट मत रखना, हर एक बच्चा अप्लाई कर सकता है जो ग्रेजुएट है और जो ट्वेल्थ पास है। यहाँ पर ध्यान रहे, कोई भी कंप्यूटर का सर्टिफिकेट नहीं चाहिए, कोई भी कंप्यूटर की डिग्री नहीं चाहिए, कुछ भी कंप्यूटर से रिलेटेड नहीं चाहिए, ना ही लैंग्वेज से रिलेटेड, ना ही किसी राज्य की भाषा चाहिए, ना ही डोमिसाइल चाहिए, कुछ भी नहीं चाहिए, ठीक है। हालांकि यहाँ पर टेस्ट लेंगे लोग, या हम एग्जामिनेशन पैटर्न में देखेंगे कि आपसे क्या टेस्ट लेने वाले हैं लोग, ठीक है। बाकी भाई वीडियो को आप प्लीज़ लाइक करो, चैनल को अपना सब्सक्राइब करो, शेयर करो अपने बच्चों के साथ कि भाई अपने बच्चों के साथ नहीं अपने दोस्तों के साथ, तो कि उनको भी पता चले कि ऐसा कुछ चैनल है, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं सैलरी और प्रमोशन की। अब हम देखने वाले हैं डिटेल में salary, promotion, work profile, EPFO के अंदर जितनी भी नौकरियां हैं ना लगभग सबके बारे में हम बात कर लेंगे, ठीक है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट है, थोड़ा सा टाइम भी लगेगा। Social security assistant stenographer level पाँच की नौकरी है, लेवल चार की नौकरी है, उनतीस हज़ार दो सौ, पच्चीस हज़ार पाँच सौ यहाँ पर सैलरी है आपकी। लेके चला जाए इन हैंड क्या मिलेगा, तो यहाँ पर लेके चलो आप पचास हज़ार प्लस आपकी सैलरी होगी यहाँ पर इसके अंदर आपकी social security assistant के अंदर, और इसके अंदर आपकी फोर्टी थाउजेंड प्लस सैलरी होगी depending upon the posting. Posting अगर बहुत अच्छे शहर में है तो ये सैलरी आपकी पचपन हज़ार साठ हज़ार तक भी हो जाएगी, और ये सैलरी आपकी चालीस से पैंतालीस सैंतालीस तक भी हो जाएगी। आपको समझ में आया? वर्क प्रोफाइल देखो, ये दोनों ही पोस्ट क्लर्कल है, ये तो प्योर क्लर्कल है और ये क्लर्क का ही सुपरवाइजर बन जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता कि कमिश्नर बन जाए कभी भी। बाकी social security assistant वाली जो हमारी पोस्ट है ये क्लर्कल पोस्ट है, लेकिन धीरे धीरे प्रमोशन होकर के ये आगे बढ़ सकता है, इन्फोर्समेंट या फिर अकाउंट ऑफिसर बन सकता है। बाकी आप पढ़ लेना जो स्क्रीन पे लिखा हुआ है वर्क प्रोफाइल। प्रमोशन आ जाते हैं जो कि इंपॉर्टेंट है, और पूरे इंटरनेट पे इसके प्रमोशन के बारे में कोई भी डिटेल अवेलेबल नहीं है, ठीक है। एक चीज़ आपको बता देता हूँ यहाँ पे कि जो ईपीएफओ डिपार्टमेंट है उसके अंदर नियम से चार साल के अंदर प्रमोशन हो जाता है, ठीक है, लेकिन ऐसे देखा जाए तो पाँच साल लग ही जाते हैं। नॉर्मल जो ट्रेंड चलता है पाँच साल है। ईपीएफओ के ऑफिसर से मेरी बात हुई है और वही इन्फॉर्मेशन मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ। तो सबसे छोटा post social security assistant ही पोस्ट होता है, इससे छोटा कोई पोस्ट नहीं होता। एक और नौकरी निकलती है ईपीएफओ के असिस्टेंट के नाम की, वो असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर की पोस्ट होती है, इससे एक लेवल ऊपर। सबसे अच्छी जो इसकी पोस्ट, यहाँ से मजा आने लगता है थोड़ा सा, सेक्शन ऑफिसर बनते ही ये आपकी पोस्ट अच्छी पोस्ट है, ये आपको बनने में लग जाएंगे, आप लेके चलिए कम से कम बारह से पंद्रह साल, पंद्रह साल आप लेके चलो लगेंगे आपको सेक्शन ऑफिसर बनने के अंदर।
ठीक है, यहाँ से स्टेनोग्राफर का क्या होगा, स्टेनोग्राफर भी बन जाएगा सेक्शन ऑफिसर के लेवल पे, लेकिन उसका काम थोड़ा सा अलग होगा। इन्फोर्समेंट ऑफिसर की पोस्ट तक, यहाँ तक आप आराम से जा सकते हो, आराम से तो नहीं आ सकते हो, रिटायरमेंट मतलब करेंगे यहाँ से प्रमोशन ले लेकर के, सैलरी लेकिन आराम से बढ़ जाएगी यहाँ तक। social security असिस्टेंट आप बनते हो तो कुछ कुछ लोग कमिश्नर बनते हैं, बहुत रेयरली हुआ है, मैं नहीं देखा हूँ ज़्यादा। ये हो गया प्रमोशन की बात, आई थिंक इतना काफ़ी होगा। ओल्ड एग्जामिनेशन पैटर्न के ऊपर देख लेते हैं। पहले हमारा पैटर्न क्या था भाई, एग्जामिनेशन पैटर्न पे अब आ चुके हैं। मतलब पहले क्या था ना भाई, प्रीलिम्स दो, फिर उसके बाद मेंस दो, अलग से डेट निकलेगा, उसके बाद स्किल टेस्ट दो। अब नहीं है, आप प्रीलिम्स दीजिए, वो भी आपको इन दोनों को मिला के जो सिलेबस था उससे कम सिलेबस है, और उसके बाद स्किल टेस्ट दीजिए अगर आपको एसएसए के लिए अप्लाई किया है तो, और आपका स्टेनो का टेस्ट दीजिए अगर आपने स्टेनो के लिए अप्लाई किया है तो। ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं। ओल्ड एग्जामिनेशन पैटर्न देखिए, ये तीन पेपर होते थे आपके प्रीलिम्स में, और ये देखिए ये आपके चार होते थे मेंस में, और इसके बाद आपका डिस्क्रिप्टिव पेपर होता था। तो एक ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ आपको समझ में आई कि ये चीज़ नहीं करनी है भाई, बहुत आसान हो गया है अब। ठीक है, पैटर्न देखेंगे हम, पर एक बात आपको बता दूं, अगर आप ये कंफ्यूजन है ना ईपीएफओ का किस एग्जामिनेशन की तैयारी करो, या फिर आरबीआई असिस्टेंट का फॉर्म आने वाला है वो भी, और आपका अपने सेक्शन या आपका सिलेक्शन पोस्ट इलेवन का फॉर्म भरा होगा, ठीक है, इन सब में से किसकी तैयारी करो, तो ये सारे डाउट के ऊपर वीडियो बना चुका हूं मैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, एक बार जरूर चेकआउट कर लेना। अगर आपको ये डाउट आ रहा होगा कि सारे एग्जामिनेशन की तैयारी एक साथ कैसे करें, या फिर पॉसिबल है भी कि नहीं, या फिर क्या पैटर्न रहे, क्या हमारा स्ट्रेटजी रहे। तो ये रहा हमारा एग्जाम पैटर्न स्टेनोग्राफर का नया वाला, इसको देखते हैं। इसके अंदर देखिए आप, आपके बस तीन पेपर होंगे, और आपका इसके अंदर कोई भी आप लेके चलिए रीजनिंग का पेपर ही नहीं है। जनरल एप्टीट्यूड, जनरल अवेयरनेस और इंग्लिश। 50-50 क्वेश्चन आपके एप्टीट्यूड और अवेयरनेस के हैं, 100 क्वेश्चन आपके इंग्लिश के हैं, और आपके टोटल हो गए 200 क्वेश्चन। मार्क्स को छोड़ दीजिए, एक क्वेश्चन 4 मार्क्स का है ना, तो 800 मार्क्स इन्होंने अपने आराम के लिए किया हुआ है <clears throat> इसलिए ठीक है, आप ये चीज़ कीजिए कि 200 ही क्वेश्चन है और 2 घंटे यानी 120 मिनट आपको यहाँ पे मिलने वाला है। एक क्वेश्चन देखिए आप 4 मार्क्स का है, ऑब्जेक्टिव टाइप होगा, ऑब्जेक्टिव टाइप होगा, इंग्लिश और हिंदी दोनों ही भाषाओं में होगा, और इंग्लिश के अंदर कॉम्प्रिहेंशन आपका मेन पार्ट होगा। ठीक है, 800 मार्क्स का टोटल पेपर होगा, one by fourth negative marking होगी, वन बाई टेन के रेशियो में लोग बच्चे सिलेक्ट करेंगे। ये हो गया स्टीनो का। रीजनिंग का ध्यान रहे, इसके अंदर कोई पेपर नहीं है, ये एक रिटर्न एग्जामिनेशन है और कुछ भी नहीं है इसके अंदर रिटर्न के नाम पे। ठीक है, इसके बाद आते हैं आपका स्टीनो का फेज टू होगा। फेज टू के अंदर आपका टेस्ट लेंगे, क्या लेंगे, आपको 10 मिनट का डिक्टेशन किया जाएगा, यानी 10 मिनट आपको वो बात बोलेंगे, जो उनका पैराग्राफ होगा या जो भी होगा वो आपको बोलेंगे 80 वर्ड पर मिनट के स्पीड से, टाइप नहीं करना है, वो बोलेंगे 80 वर्ड पर मिनट के स्पीड से। आपको उसे अपने स्टीनो के लैंग्वेज में कन्वर्ट करना होगा शॉर्ट हैंड के अंदर, जो कि कुछ भी ऐसा ऐसा भाषा होता है ना, ऐसा ऐसा बना होता है, तो वो आपको कन्वर्ट करना पड़ेगा उस भाषा के अंदर। फिर उस भाषा को आपको कन्वर्ट करना पड़ेगा, यानी ट्रांसक्रिप्ट करना पड़ेगा इंग्लिश या फिर हिंदी में, वहां पर आपको टाइप करना पड़ेगा। वहां पर आपको 50 मिनट में इंग्लिश और 65 मिनट में हिंदी टाइप करना पड़ेगा, जो आपको वो लोग दिए होंगे, जो 10 मिनट में बोले होंगे ना, वो आपको इतने देर में टाइप करना पड़ेगा।
आपको समझ में आया? ये था हमारा फेज टू पैटर्न। ये आ गया। अब हम social security असिस्टेंट के ऊपर आ जाते हैं। इसका रिटन एग्जामिनेशन हमारा ये रहा। इसके अंदर हमारे पांच पेपर होंगे। ये पहले तीन जो हमारा है, इसके अंदर रीजनिंग का भी पेपर है, ध्यान रहे। ये पहले जो हमारा तीन है, इसके अंदर हमारा तीस तीस क्वेश्चन हमारा है और तीस तीस मार्क्स का है। इसके अंदर हमारा तीस तीस क्वेश्चन है और एक सौ, एक सौ बीस मार्क्स का है, ठीक है। I think मैंने ऊपर आपको बोल दिया जनरल एप्टीट्यूड ये लोग लेंगे, ठीक है। सॉरी, रीजनिंग का इसके अंदर है, क्वांट का पेपर नहीं है, मेरे से एक गलती हो गई अभी। रीजनिंग का पेपर यहाँ पर है, क्वांट का पेपर नहीं है, ध्यान रहे आपको, ठीक है। रीजनिंग का पेपर तो आपको देना ही है, क्वांट का पेपर आपको यहाँ पर नहीं देना है अगर आप स्टेनो के लिए अप्लाई कर रहे होंगे तो। क्वांट का कोई इंपॉर्टेंस है भी नहीं स्टेनो के लिए, इंग्लिश का ही इंपॉर्टेंस है, ठीक है। यहाँ पर हमारा जनरल एप्टीट्यूड है और क्वांटिटेटिव एबिलिटी है, ये आपको समझ में आया, तीस तीस क्वेश्चन है। उसके बाद इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन पे स्पेशल ध्यान दिया होगा और पचास क्वेश्चन होंगे और कंप्यूटर के दस क्वेश्चन होंगे। ये बस क्वालिफाइंग होगा, कंप्यूटर का नाम का होगा। डेढ़ सौ क्वेश्चन और आपके छः सौ मार्क्स सॉल्व करने के लिए आपको दो घंटा मिलेगा। इसके बाद इनका भी यहाँ पर देख लीजिए चार क्वेश्चन होगा, मतलब चार मार्क्स का एक क्वेश्चन होगा। फेज वन आपका फाइनल सिलेक्शन के लिए इंपॉर्टेंट है। दोनों एग्जामिनेशन के अंदर नेगेटिव मार्किंग वन बाई फोर्थ होगी। आपका कॉम्प्रिहेंशन का पेपर मेन होगा, साठ आपके छः सौ मार्क्स के सौरा पेपर होगा, वन बाई टेन रेशियो में बच्चे सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। यहाँ पर भी आपका स्किल टेस्ट होगा। क्या टेस्ट करेंगे, पैंतीस वर्ड पर मिनट के हिसाब से आपका इंग्लिश का होगा, तीस के हिसाब से आपका हिंदी का होगा, बस क्वालिफाइंग नेचर का होगा। ध्यान रहे स्टेनोग्राफर हो चाहे ये हो, स्किल टेस्ट बस आपका क्वालिफाई करना है, पास करना है। मेरिट लिस्ट आपके रिटन एग्जामिनेशन के ऊपर ही बनेगी। समझ में आया आपको? तो ये देख लीजिए दोनों ही एग्जामिनेशन के बीच में जो डिफरेंस है स्किल टेस्ट का। अगर आपका स्किल टेस्ट शॉर्ट हैंड का अच्छा है तभी आप अप्लाई करेगा स्टेनो के लिए, वरना आप एसएससी के लिए करिए आराम से। यहाँ पे सात सौ रुपये भी बचेंगे, पास नहीं हो पाओगे क्योंकि आप शॉर्ट हैंड का टेस्ट, ठीक है। बुक के ऊपर बात कर लेते हैं। अब हम बुक के ऊपर आ गए हैं तो सिंगल किताबें जो यहाँ पर हैं यही एक अवेलेबल थी इंग्लिश और हिंदी दोनों ही भाषाओं में। यहाँ पर इसलिए मैं इसको लगाया हूँ क्योंकि हिंदी वाले बच्चे इसको ले सकते हैं। मैं इस किताब को पहले बता चुका हूँ कि पढ़ा नहीं हूँ, अभी भी नहीं पढ़ा हूँ, टाइम नहीं मिल पाया मुझे पढ़ने का, पढ़ा होता तो बता देता, बट यही एक किताब अवेलेबल थी। मैं लिंक इसकी दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, अगर किसी को इंटरेस्ट होगा तो ले सकते हो, हिंदी वाला तो ले सकते हो, इंग्लिश वालों के लिए तो बहुत मटीरियल अवेलेबल है, तो बता रहा हूँ। और मैं सिंगल किताब तो अभी आपको बता रहा हूँ अलग अलग सब्जेक्ट की जो बेस्ट किताबें हैं। तो अगर आप यहाँ पे एसएससी और रेलवे की तैयारी करते हो तो ये रीजनिंग की किताब उठाओ और आपकी बैंकिंग के लिए वर्बल नॉन वर्बल वाली किताब उठाओ आप, ठीक है। ये दोनों ही किताब अच्छी है। और हमारा हाँ क्वांट, आपको स्टेनो में तो क्वांट का बुक ही लेने की जरूरत नहीं है, दूसरे में लेने की जरूरत है। हंड्रेड परसेंट सिलेबस ये बुक कवर करेगी। राजेश वर्मा राइटर है, अरिहंत पब्लिकेशन है, फास्ट ट्रैक अर्थमेटिक, लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। जनरल नॉलेज की किताब लूसेंट की मोर देन सफिशियंट है, आपका स्टैटिक पोर्शन इससे कवर हो जाएगा। इंग्लिश की इन दोनों में से कोई भी आप ले लो जो सस्ती हो, दोनों ही अच्छी किताबें हैं।
आ जाते हैं अब सिलेबस के ऊपर। सिलेबस की बात करें तो अच्छा, यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ बता दूँ कि आपको कंप्यूटर की PDF चाहिए हो या फिर और भी मटेरियल चाहिए हो, टेलीग्राम पे हम सब कुछ डाल रहे हैं, वहाँ पे आप चाहो तो चीज़ें डाउनलोड कर सकते हो। डेली करंट अफेयर्स चलता है आपका, वीकली एडिटोरियल डल रहा है वहाँ पे, और आपका वहाँ पे क्विज होता है टेलीग्राम के ऊपर। मतलब जो भी आपका करंट अफेयर्स चल रहा होगा, तीन चार क्वेश्चन, पांच क्वेश्चन एज अ क्विज वहाँ पे पूछे जाएंगे। अगर आप एज अ क्वेश्चन किसी भी चीज़ को सॉल्व करते हो ना, तो आपकी वो मेमोरी में काफ़ी लॉन्ग टर्म रहता है। तो ये काफ़ी बेनिफिशियल रहेगा आपके लिए कि जो भी करंट अफेयर्स की चीज़ें हैं वो आपको एज अ क्विज वहाँ पे पूछा जा रहा है, तो आपको लॉन्ग टर्म में फ़ायदा करेगा, ठीक है, आपको लंबे समय तक याद रहेगा। तो आप टेलीग्राम पे फॉलो कर लो, वहाँ पे बहुत कुछ हो रहा है, आपको बहुत कुछ देखने को मिलेगा वहाँ पे। सिलेबस की बात हम करते हैं यहाँ पे, तो ये आप देख सकते हो मेन एम्फेसिस हमारे रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के ऊपर ही होगा, बाकी इनके अंदर भी क्वेश्चंस आपके आएंगे, ठीक है। ये आपको मुझे मतलब पढ़ के बताने की जरूरत नहीं है, स्क्रीन पे आपको लिख ही रहा है, आप स्क्रीनशॉट ले लो या फिर आप इसका चाहो तो ये PDF डाउनलोड तो कर ही सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, ठीक है। ये आपका जनरल एप्टीट्यूड का हो गया। हाँ, इसके अंदर जो ये आपका एसएससी का पैटर्न सब कुछ है, बस रीजनिंग को छोड़ के रीजनिंग का जो आपका पैटर्न थोड़ा सा बैंक की तरफ हल्का सा आ जाता है, वरना सारा पैटर्न बाकी एसएससी के ही जैसा है, ठीक है। ये आपका न्यूमेरिकल एबिलिटी हो गया, ये जनरल अवेयरनेस हो गया। हाँ, जनरल अवेयरनेस के अंदर जो ये हमारा फाइनेंशियल अवेयरनेस और जो हमारा गवर्नमेंट स्कीम है ना, इसके ऊपर मैं क्लास लूंगा जो इकोनॉमिक्स की, वो सारा आपका कवर हो जाएगा, ठीक है। और जो आपका ये कंप्यूटर का ये बेसिक है, इसका PDF मैं टेलीग्राम पे डाल चुका हूँ, हिंदी इंग्लिश दोनों भाषाओं में, आपको वहाँ पे चाहो तो डाउनलोड कर सकते हो, पढ़ सकते हो। ये आता है कट ऑफ। कट ऑफ के बारे में आपको बताऊं तो भाई देखिए ध्यान से सुनिए, सेक्शनल टाइमिंग पहले हुआ करती थी, अब सेक्शनल टाइमिंग भी नहीं है, तो सेक्शनल कट ऑफ नहीं होने का ही चांस है, नहीं होगा सेक्शनल कट ऑफ आपका, लेके चलिए। बस कंप्यूटर आपका क्वालिफाइंग होगा कि कंप्यूटर में आपको क्वालिफाई करना है, ठीक है। तो सेक्शनल कट ऑफ जो हमने पहले देखा था उसका कोई इंपॉर्टेंस खासा अब नहीं बचता है। तो हम आते हैं नेक्स्ट के ऊपर। तो आखिर इंपॉर्टेंस किसका बचता है? तो इंपॉर्टेंस बचता है हमारे पास मेन कट ऑफ का। और जो हमारा पहले पेपर था वो सौ नंबर का हुआ करता था, तो ये कट ऑफ सौ नंबर में से है। तो आप देख सकते हो आंध्र प्रदेश आई तो पिचासी नंबर, बिहार सत्तासी नंबर, देख रहे हो कट ऑफ। और गोवा का मैंने बताया था ना इक्यावन, इक्यावन इस एग्जामिनेशन में लाना बहुत आसान है, क्योंकि आप बिना पढ़े हुए भी, मैं मॉक टेस्ट बताया था ना स्टार्टिंग में, दे के देखना चालीस पैंतालीस ऐसे आ जाएगा आपका, थोड़ा भी पढ़े होंगे तो। तो आप देख सकते हो कट ऑफ बहुत ज़्यादा हाई जा रहा है, कट ऑफ के अंदर बहुत ज़्यादा कॉम्पिटिशन है। लेकिन इस बार कट ऑफ के अंदर चेंजेस है। इस बार कट ऑफ क्या होगा, क्योंकि इस बार मार्किंग के अंदर काफ़ी चेंजेस है। स्टीनो के अंदर देखिए मार्क्स भूल जाओ, नंबर ऑफ क्वेश्चन देखो, स्टीनो के अंदर छः मार्क्स का पेपर है लेकिन दो सौ क्वेश्चन है। एसएसए के अंदर हमारा कितना है, चार सौ मार्क्स का पेपर है लेकिन डेढ़ सौ क्वेश्चन है। तो मार्क्स हटाओ, क्वेश्चन देखो, दो सौ क्वेश्चन एक सौ बीस मिनट में, डेढ़ सौ क्वेश्चन एक सौ बीस मिनट में। ये दो सौ क्वेश्चन में इंग्लिश है सौ, तो बहुत आसान होगा एक सौ बीस मिनट में सॉल्व करना। कट ऑफ का आइडिया इसी से ले लीजिए, कट ऑफ बहुत मस्त जाने वाला है। अगर आप एसएसए में सौ से कम अटेम्प्ट करते हो तो आप फेल ही लेके चलो, क्योंकि बच्चे बहुत स्कोर करने वाले हैं। तो चार सौ से नीचे कट ऑफ जाना नहीं एसएसए के अंदर।
और सिमिलरली मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ आपका स्टेनो के अंदर भी कट ऑफ। हाँ, स्टेनो के अंदर कट ऑफ थोड़ा कम जाएगा क्योंकि स्टेनो के अंदर बच्चे कम अप्लाई करते हैं, नहीं कर पाते हैं स्टेनो के अंदर, और अप्लाई करते भी हैं तो स्टेनो में छड़ जाते हैं, तो काफ़ी कम कट ऑफ रहता है स्टेनो का। आप लेके चलिए उसका कट ऑफ कट ऑफ काफ़ी कम ही होगा। एसएससी का कट ऑफ भाई 400 के नीचे नंबर आएगा तो पाप ही है, 100 के नीचे आप क्वेश्चन अटेम्प्ट ही नहीं कर सकते हो। 120 130 करोगे तो ही आप सोच के चलना, वरना नहीं सोच के चलना, कट ऑफ काफ़ी ज़्यादा हाई जाता है। बच्चे मुझे पता है परेशान हो जाएंगे, लेकिन भाई कट ऑफ का जो रियलिटी है वो रियलिटी है। I think slide हमने कर लिया क्या कवर? हाँ, ये तीन डाउट आपके रहते हैं, बता देता हूँ। एक से ज़्यादा पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो क्या? बिल्कुल कर सकते हो। अलग अलग राज्य से कर सकते हो, बिल्कुल कर सकते हो। कोई डोमिसाइल वगैरह का गेम नहीं है यहाँ पे। फाइनल ईयर के बच्चे अप्लाई नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो सब हमने देख लिया इस वीडियो में, सब पॉइंट्स के ऊपर बातें कर ली हैं। कुछ डाउट नहीं बचना चाहिए, बचेगा तो मुझे कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा, उसका भी निवारण मैं कर दूंगा, या तो वीडियो के माध्यम से या फिर मैं कमेंट में आपको उसका रिप्लाई करूंगा। तो जो भी हमने देख लिया वीडियो में, आई होप आपको फ़ायदा मिला होगा। फ़ायदा मिला है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, कमेंट करें अपने डाउट को, और अगर आपको ऐसा और वीडियो देखने होंगे तो आप इस चैनल को भी सब्सक्राइब करें। Thank you.